पढ़ेंगे जो आज के टाइम में जो है वो रेलेमेंट रह गई है जो एक्जाम्स में पूछी जा रही है तो बहुत सारे जो हैं जो भी चीदे हम खाते हैं वो क्या होती है हमारी हम इतने बड़ा पीस को तक में लेकर आना ही क्या होता है यनि क्या करना की जो बड़े आयो मॉलिक तुछ है कनवर्ट कर देना ही डाइजेशन होता है जा इंगे मैं आपको एक्ष्प्रीण किया था रही होती है वो भी सारे एक्स्प्रीश की थी नोट्स जो है वो आपको भटे राई इसके आप पर मिल जाएंगे सो उसके लिए परिसान नहीं होना है जाकर डाउंडोड कर लीजेगा अब स्टार्ट करते हैं डाइजेशन के बारे में कि डाइजेशन एक्च्वल में जो है वो होता क्या है किस तरीके से होता है अगर मैं आपने कहूं डाइजेशन के बारे में तो डाइजेशन को आपना दो फॉर्म में देख सकते हैं दो फॉर्म में कैसे एक फिजिकल फॉर्म में देख सकते हैं तो अगर आप फिजिकल फॉर्म में देख पा रहे हैं तो दूसरा किस फॉर्म में देखेंगे अब हम भायों बड़ रहे हैं तो physics की फॉर्म में तेखेंगे या कैमिकल फॉर्म में देखेंगे अब physical फॉर्म में यानि भौत एक पदार्थ और chemical यानि रसाइनिक पदार्थ अब भौत एक तोर पर हम कैसे अब जैसे जो भी हम खाना खाते हैं उसको simplest form में जो है, वो convert किया जाता है, तोड़ा जाता है, break किया जाता है अर लोग हमने कोई खाना खाया, रोटी, चपाती, चाबल, कुछ भी खाया हमने उसको क्या किया गया? छोटी-छोटी units में तोड़ कर एक simplest form में बनाया गया अब हम खाना कैसे खाते हैं? आज से bite पकरते हो और मुह में डालके दातों से चबा चबा कर खाते हैं इसलिए बोला जाते हैं, अगर best way होता है खाना खाने का, आप फूड को एकदम चबा चबा कर खाये तब तक अच्छे से उसे खाये जब तक जो है, वो आपके मुह में जो है, वो हल्की सी सलाइवान मिक्स ना होने लगे आपके फूड के साथ और आपको एक अलग टेस्ट आने लगता है तो अब जो है, आप उस तरीके से खाते हैं, फिर अपने जो है वो गले की तो आप जो है वो अपना खाना जो है पूड कर जाते हैं, आपके पेट में जाता है यह आपका फिजिकल फॉर्म होता है, तो आखिर कैमिकल फॉर्म क्या होगा, अब आपके दिमाग में फिजिकल फॉर्म में भी काफी सारी चीज़े आ रही होंगे, कि आपने तो सोचा था कि अच्छा सिर्फ जो खाना रखा हुआ है वही फिजिकल फॉर्म है, नहीं खाने को खाने से जेकर अंदर ले जाने तक जो है वो सारे कसरा आपका physical form में आता है तो आखिर chemical form में क्या आता है यह सिर्फ आपको समझना है यहां से exam में question नहीं पूछ रहेंगे exam में कुछ रहेंगे कहां से पूछ जाएंगे मैं बताओंगे यह सिर्फ आपको explain जब चीजें जाज़ तर मैं ना लिखू या सिर्फ एक्स्प्लेइन करने पर मोटिव हो तो आप सिर्फ सुनने पर ध्यान दीजेगा अब डाइजेशन में ने लिखा आप फिजिकल फॉर्म केमिकल फॉर्म लिखना मत स्टार्ट कीजेगा हम खाना खाते हैं चबाना चालू पको चीजें पता हो किस तरीकी से हो रही है सारा एक मैंतरड्ट जो है वो किस तरीके से हो रहा है तो चलिये अब आते हैं आपने ग्रामी कल फॉर्म की की processing होती है अब उन्ही enzymes के थूँ जो हमने food intake किया होता है physical form में उसी food से हमको carbohydrates, proteins, वसा, सारे के सारे ये जो पदार्थ होते हैं ये सब किसपे convert होते हैं ये सारे के सारे जो हमारे enzymes से convert करके आते हैं अब हम कोई भी food जो है वो खा लेते हैं अब पाचन क्रिया के बाद जो हमारा food जो होता है वो एक simplest form में convert हो जाता है और फिर उसके बाद जो है वो digestion अगर हो जाता है पाचन हो जाता है वो सारे process आगयार जानते हैं अगर हम बात करें तो जो भी हम फूट खाते हैं उस फूट में जो पाचक रस में जो विद्दमान्ब्रो अंजाइम्स होते हैं उस फूट को पाचन क्रियाल तग जो हो पहुचाने में लदन्स कर宅गा और स्थी में जो प्रोड करेंगे तो पूछ भी आप नमकीन पूर्पूरे चिप्स भी लेकर आते होंगे तो उसमें नेटेबल चार्ट बना हुआ रहेंदा प्रूटीन कितने हैं, कार्भो हाइडरेट, पैट कितने परसंच हैं, उसके रावे स्टार्ट वगएरा कितना कुछ भी मिक्स खिया गया हो तो टाइलीन नाम का एक आइम्स होता है इसका प्रभाव होता है वह सरकरा और स्टाश पर देख रहा तो महीं बिसिकली प्रिंग का प्रभाव है इसके बारे में बहुत सारी चीजरे डीर के जैसे अगर हम पोशन नाल की बात करें, पोशन नाल को भी है हिंदी भी गया है, वह इंग्लिश में क्या होते हैं, आपकी देपाँ में आ सकता है, यह जो हमारी अहार नाल होती है, आपको प्रीवियस क्लास में बताया था, अलिमेंट्री कैनल के बारे में, और मैंने यहीं से की हमें अपन स्थार्ट करना था, भी केणल से यहेे करते हैं, अलिमेंट्री कैनल से सब्सक्क्त, नाल के हिता है, आप recurrence क्या में आपको इस वजिसे से नहीं पढ़ा था क्यूंकि इसे ने मैं काफी सारे हमारेaráब अड़ी ने और गंसे में a च्बर से काफी सारे उसके ऑलावा साथ साथ कुछ थे जैसे आपने एक इसे जॉक राप सुनी होगी तो एक मेल जूव थी उसके अलावा कुछ जो है वह आसे गोश्टेन स्कीज़'re होसे चुप स्हज क्यों सीमाhmenडी या इसे एक के तरीके से समझ सकते हां हमारे बॉड़ी में कुछ मेन और समय क sexually स्क्राइब और सिर्ण करते हैं वे पर दिएक हैं अर्टरी यानि बस्क्राइब हमारे बड़ुन और सब्सक्राइब व्यापनेद नीचिनान रात हैं में बट मैं के नेम हिंदी में आपको बता दूंगे प्लश जो भी आपको नोट मिलेंगे वो टूटली हिंदे में मिलेंगे आप ऐसा मन अपूरें हैं प्लस हां यह चीज़ हम ज़रूर करने की कोसिस करेंगी कि जो हमारे नोट्स हैं उसमें साथ में English का भी हम इस्तेमाल करने क्यूं कि बहुत सारे आप General Science में या Science and Technology में आप ऐसे अगयि की काप दूसए ने का मतलब यह क्या चीज़ें अगरा रही मेंन को और ने से हांएं अरो जोटessa से अपने अब यह मेन ओर्गन में हमारे कौन-कौन से हाते हैं, हमारा माउथ हा जाता है, मूह, मेन ओर्गने भिया, अगर मान लोग कि हम खाना ना खाँ पाएं, तो कितनी बड़ी इसका राज आईए, समझ लेज़े, माउथ हिंदे में इसे मुख बुखा बोला जाता है, उसके मेन बड़ी पार्ट से सुने थे बच्पन में, इसोफेगस वगएरा तो हमने सुना नहीं था, पैंक्रियास वगएरा, तो यह मेडम कहां से लेकर आ गई, सुना होगा, जिन्होंने नहीं सुना है, तो कोई बात नहीं, या फिर हिंदी में हो सकता है, कभी न कभी आपने ग भूल सकते हो, आप खाना खाऊगे, तो खाना कहां लेकर त पैती मेकर जाओगे लेकर जाओगे अव्डम कैंचों बहुत दहरें इतना भर भर के खाना खाता है कि कि किसी का पेट एकदम बाहर आजाता है खाना बोलता है कि भीया बस कर दो खाना वरना मैं जो है वह निकल कर बाहर रहूंगा खेर हमारे स्टमक भी ना बहुत गज़त की चीज़ है जब हम इस चमक को साफरेट पढ़ेंगे सारी चीज़े देखेंगे जन्रल साइंस को आप समझेगा कि ओ माइगा बहुत ही बोरिंग सब्जेक्ट है समझ नहीं आ रहा या क्या हमने आज तक पढ़ा नहीं हमको 910 में तो साइंस समझ में आई नहीं अब हमको यह साइंस क्या ही समझ में आ जाएगी तो ऐसा नहीं है बहुत ही आसान चीज़े हैं प्लस जो डिफिकल में ठोंगी भी कूसिस करूंगी उन्हें आसान बनाने के लिए आपकी और बहुत ही रिलेक्स होके क्लासिस करिए तो मज़ा आएगा एकदम सांथ दिमाग से स्टमक उसके लाबा मीन और गन में और क्या होता है स्मॉल इंटेस्टाइन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन को हिंदे में क्या बोलते है या छोटी आथ तो अगर छोटी आथ में और गन है तो बड़ी आथ को भी बुरा लग जाएगा ना तो उसको भी इहीं पर रखना पड़ेगा तो जो हमारा लार्ज इंटेस्टाइन होता है यानि जो बड़ी आथ होती वो भी हमारे main organs में ही आगती है इतने आपके main organs होते हैं तो आपके associated organs या फिर जो है associated organs या फिर glands क्या होते हैं चलिए उनके बारे में भी जानते हैं आपका salivary glands हिंदी में भी है इसे लार ग्रंथिया बोलते हैं gastric glands यानि कि जठर ग्रंथिया पैंक्रियास हिंदी में क्या बोलते हैं अगनासे गॉल ब्लैडर पित्ता से उसके अलावा एक last बच्चता है intestinal glands लिखना चाहें तो लिख लीजेगा otherwise notes में आपको मिल जाएगा तो परिसान नहीं होने इतनी चीज़े हैं उमीद है कि सारी चीज़े जो है वो समझ में आ गई होंगे अब इसमें भी अगर आप पढ़ना चाहें न तो बहुत सारी चीज़े हैं ऐसी जो basically आप पढ़ सकते हैं एक एक लाइन में बताना चाहूंगी mouth के बारे में अगर हम बात करें तो जो हमारा mouth होता है इसके साथ जो हमारी दाथ और जीव जो है वो साथी में होते हैं यह हमारे mouth है इसमें आपके दाथ हैं जो बोलते लोग की निकाल कर रख देंगे बहुतकर कोई को बोले तुम्हारी 25 toad a लोग जो है लोग अगर जिनके आज आते हैं बहुत सारी लोग ऐसे होते ही पर्टिकुलर 35-40 फ्रुटम की एस तक आते बी उनको जो है लास्ट के जो बतीस डाथ होते तुटल व कोई जरूरत भी नहीं अगर ना भी आये तो भी काम चल रहा है इतने में चल रहा है यहां यह एधर जो डाथ डाई आते हैं 202 वह एक्सट्रा ही रहते हैं कोई उनका ऐस सच कोई रोल या काम होता नहीं है आ बस दिमागी दात वगर ऐसे बहुत सारी चीज़े होते हैं लोग बोलते हैं तो वह तो माउथ हयाद रखिएगा जीब से और आपके दातों से कनेक्टेद होता है यानि दो चीज़े इसमें इंबॉल्ब होती है सामिल होती है क्योंकि आपका भूजन होता है ना भूजन को अमाश्य तक पहुंचाने का कार ही हमारे जो है यह ग्रसनी का होता है इसे ग्रास नली भी बोला जाता है इसोफेगस को तो फिर स्टमक क्या करता है अमाश्य क्या करता है स्टमक जो है यह एक प्रकार कर जो है वह वह पेश जाता है यह जो है आपका जाने कितने टाइम तक जो है चलता है और प्रॉब्लम होद रहे ना तो बहुत शारी चीज़े जो है कहीं न कहीं बिगड़ आगे क्या क्या प्रॉब्लम होती है उनके बारे में हम देखेंगे लेकिन इस चमख का में काम है वह याद रखेगा इसे आपने भूह होता है तो उसको सेंपल uh पूरी जाके इस्ट्वमक में क्या काम हैं इसे भी तीन बारे में लार्ज इंटेस्टाइन को भी तीन पार्ट में डिवाइट कर जा अभी इसे भी अगिन इसे पार्ट में डिवाइट हीं केकम में में कॉलोन और रेक्टम में ठीक है अब जो एसोसियेट्ड फोते हैं जिसाकि व्लैवर्य ग्लैट्स ऑप यौत के अलावा घृतियस आरा टान्य भी flatterया होता है और इसमें जो अगर में बात करें तो लिए लिवर वगवारा भी आज राता है इनके बारे में सभी के बारे में उते हैं अगर हम बात करें तो ग्रस नली होती है लार ग्रंथियों यानि हमारी जो शलाइवरी ग्लैंट्स और सलाइवा हो गई तो इन सभी के बारे में एक एक करके चलिए डीटेल जानना चालू करवें चलिए पहले स्टार्ट करते हैं डाइजेशन इन माउथ से माउथ में डाइजेशन होता किस प्रकार से है सो समझने का प्रयास करते हैं बेसिकली अगर हम बात करें उसके अलावे एक चीज़ और बताना चाहूंगे कि मेरी जो ड्रॉइंग है वो थोड़ी से भले ही मैं जनर और आपको नूट्स में जो है वो मिल जाएंगे डाइग्राम उसमें थोड़ी धंके बने हुए हैं बट उतने भी धंके नहीं बने हैं बट फिर भी ठीक थाग बने हुए हैं तो अब अगर बात करें डाइजेशन इन माउथ की तो यहां पे जो है यहां पे इस्ट्रॉक् अब ही मैंने आपको थोड़ी तर पहले नाम बताया था तो यह जो है यह बेसिकली दातों के पीछे वाला जो यह पार्टीशन होता है आपके यह कान के साथ यह यह बाला पार्टीशन होता है यह जो करेक्टेड अगर इमेज में भी जो है डारिकली रिलेट कर पाएंगे यहां तक जो है आपका मुह है यहां यह आपके दात है उसके अरावा यह यहां पर अगर आप देखेंगे तो यह बाला जो पार्ट आपको दिखता है यह बाला जो पार्टीशन होता है वो आपका बेसिकली जो है वो पैरोटीट डाइट होता है वहीं यहां पर आपको यह पार्ट होता है उसे बेसिकली जो है वो सब मैंडेबुलर ग्लाट आता है अब अगर यहां पर अगर हम बात करें यह जो है यह एक छोटे से फॉर्म में चीज़े जो है वो समझा दे गई हैं अब यहां से आप देख रहे होंगे कि यहां से यह जो है आपका गर्दन वाला प यह हमारा यही जो है यह बीश में यह जा रहा होता है अब आप गर्दन उपर करेंगे तो इस टाइल से आपको इस च्रॉक्चर मिलेगा यह जो बेसिकली होता है आपका वो आपका ट्रैकिया होता है यह विंड पाइप होता है जिसे हिंदी में स्वास नली बोला जाता है ये यहां पर दबा दिया तो जो है इंसान सांस नहीं ले पाएगा उसके लावब ये करना मत और इसमें जो जन्रल साइंस वाली आपको एक्जाम के लिए पढ़ना है इसलिए सारी चीतर नहीं को है किसी का टेटो एट भगोने लगिएगा यह यह वाला पोर्शन होता है यह बुचा रख़ती है यह यह जो नाक वाला पुरसन होता है यहां से आप एर लेते हैं चिज़ें, वो इस थरीके से होती हैं, और आप देख सकते हैं, यहाँ पर फोशन होता है, यहाँ का चौन होता है, इतनी चीज़ें, में में गूइन जो नहीं थे, वो मैंने समझा दिये हैं, और में चीज़ें ही समझने का प्रयास करिएगा, अगर हम बात करें मुख गुहा से तो मुख गुहा से बेसिकली तीन जोड़ी जो है वो लाल ग्रंथियां पाई जाती है कौन कौन सी तीन ग्रन्थियां होती है पहली ग्रनथी होती है पैरोटेट अब यह करती है पैरोटयट यह कहा पर होती है नीचे वाला जबड़ा होता है इसके पास जो है। और सब्लिंग्व बांव्ल के जीव होती है। आफ याप काफ़ी देर तक बोलते रहिए लारा के बारे में आपयों की तो खैसे संक्सें बीच बीच में नगा दिये जन्रल साइंस जो है वह आप दोनों तरीके से कह सकते हैं और काफी जादा बार आपको लिखना भी पड़ता है तो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्योंकि एक्षुल में उस तरीके से डाइग्राम्स वोगेरा जो हैं वह आपको इमेज के थू ही समझ में आएंगे देख सकते हैं बड़ पहले ही डिस्क्लेमर कच्छे दिलवाले ना देखे जिन्होंने बच्पन से सोच रखा था कि हमको जो एफ मैडिकल वगरा में नहीं जाना है हमारे डॉक्तरी वगरा बसकी नहीं है क्योंकि हम किसी को सुई लगते हुए नहीं देख सकते हैं किसी का नहीं देख सकते हैं तो बिलकुल ना देखे एक्जाम में वहाँ से पूछा जाना नहीं है बस आप अपने बेसिक लिए देख सकते हैं तो जिनको ऐसी चीज़ें कभी लगी है वह बिल्कुल ना देखें बहुत बार ऐसा होता है ना कि जब ऑफ-लाइन क्लासे सोती है ना तो कुछ बच्चे जो हैं खासकर उसमें आप लड़कियों को ज्यादा कंसिडर कर सकते हैं कि ना जैसे बहुत बार समक वगरा के अंदर का जो है वह स्ट्रॉक्चर दिखाए जा रहे हैं उनकों बहुत अजीब सा लगने लगता है और बहुत सारे लोगों को तो इवन जो तै होते थे इतनी जो है अपट क्लास वगरा में इस सब चीजों को देखते हुए या पढ़ाते हुए मुझे ऐसा नहीं पील हुआ जब वीडियो देखते हुए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं बट जब वह चीज़े में रियल में देखते हुए मैंने जब नॉर्मली जब देखते हैं वह की कि मुझे पकड़ा दिया और भूगा नहीं था किसे पकड़ लो तो एक्टूल में यह बतारी है और फिर अपने बीडेखे जेती है तो यह फिर अपने पास होती है तो एसी बहुत साइज चीज़ें होती है जो लोगों के साथ होती हैं तो जिसके साथ हैं आप मत देखिएगा जिनके साथ नहीं है और आप देखना चाहें तो देख लीजे उसके रावा 2-4-5 मिनट का ही वीडियो देखिएगा करना है क्योंकि उसके लावा और भी चीजसे पखनी द्यारी जो है देखिए ऐसा नहीं है कि बहुत डिफिकल्ट है बहुत बार ऑसा होता है कि हमें छा आप feminine हमें किनीKK मांगा गया मट्चिछ भाग घर को इतना नहीं मांगा गया अगर इतने ही हैं उन ऑग्राइग सब्सक्राइब की हुई है उनके साथ उनी नहीं है उपैसी में आप सिर्फ देखिये कि आप से क्या मांगा गया है वह आपने किसी भी स्ट्रीम में किया उने कोई परक नहीं पड़ता है इसका मतलब है ना कि कुछ तो चीज़ें होंगी ना तो आपको रिसर्चर वगरा नहीं बना जो एक्वाम की नीड है उस पर कर दो तीन महीने बाद जो है वह लगातार दो तीन बार रिविजन कर लीजेगा माइंड में चीज़ें वह रही आएंगी डेली हैं तो दस से पंदरा दिन में वह कोसिस करेंगा कि साथ से आट बार जो है वह आप नोट्स वगरा रीट कर लें और क्लासें जो हैं जिनने एक क्या कर दिएगा उसको अगेन जो है एक से दो बार और वीडियोस वाच कर लीजेगा और जब भी नहीं समझ में आई नहीं तो आप जो है वो भटनेर आई इसमें कभी भी आप अपने क्या साच कर सकते हम आपको कॉंटेक्ट करके अपके डाउट को भी जो है वुघ्ण करने कर प्रयास करेंगे प्लस कमेंट के शक्री को समय प्रॉबलम नहीं है छाल कर दिया अब जो है में आपको क्या बताएं थी य्ट हमारी नांपоме उतौन कर द सकता है इस partial ताहिए सब को बोला जाता है अब जो पिएच वैल्यू होता है वो क्या होता है वो बेसिकली इस लाइटली- एस डेक नेटए होता यानि थोड़ा सा अमली होता है और इसका PF मान होता कितना है तो 6.5 जो है इसकी पिएच वैल्यू होती है अब इसका composition कैसे होता है यह actually में हमरी saliva होती है वह आखिर बनी किस चीज से होती है तो अगर हम उसके बनने की बात करें तो उसमें जो है वह water होता है 92-92% जो है वह saliva में आपके water पाया जाता है उसके अलावा उसमें जो है वह आपका salivory amylase enzyme पाया जाता है और लाइजोजोम पाया जाता है तो भोजन में जितने भी किठाडू वगरा है उनको नर्स्ट करने का जो कार है वह लाइजोजोम करता है अब ऐसा तो है नहीं या कोई ऐसी guarantee दे भी नहीं सकता है कि आपने जो food खाया है वह उसमें किसी भी प्रकार के कोई germs नहीं थे बनाने में बनाने के टाइम में जर्म्स हो सकते हैं हमारे हाथ में जर्म्स हो सकते हैं डिटॉल का आद आता है डिटॉल जो है वह 99.99 जर्म्स पुछ है जितने भी 99-98% जो जर्म्स है उनको किल करता है खेर में उसका प्रमोशन पागिरा नहीं कर वह ऐसा मत सोचीगा पट मैं एक का कारे करता है जो मैंने आपको बोला जाए इसलाइवरी कhops क leben इसलों स्यजी के आधिस एक सी उनका जाइम होता है इससे जो है वह तैंली में लिखना है तो आप एसी लिखेंगे इंग्लिज में दुस् voltage है कैसी लिखों उन्ट च्पलिंग रोंग इस होतीता टाइलीं की स है but p by जो होता है वह आपका साइलेंट होता है अभी यह इस टार्च जो होता है उसको के पाचिन से सम्बंदित होता है और उसे जो जो कार्बो हाइड्रेट्स या स्टार जो होता है उसको यह माल्टो में सब्सक्राइन कारे करता है अब कैसे चीज़े होती है जैसे अगर हम बताएं जैसे मैंने आपको डाइजेशन जब बताया था तो डाइजेशन में आपको चीज़े एक्स्प्रेइन किते हैं तो जो स्टार्च होता है वो किसमें होता है यह जटल कार्बन एक अड़ू के फॉर्म में होता है अब जो बेसिकली स्टार्च होता है यह किसमें convert होता है, maltose में convert होता है, किसके तुरू slivery amylase enzyme के तुरू, किसके तुरू convert होता है, slivery amylase enzyme के तुरू, start जो है, यह अपने jetil carbonic जायवणो की form में होता है, और maltose जो होता है, starch अपने strong form में था, maltose को उसने किसमें form में convert कर दिया, simpler units में convert कर दिया, वहीं जो polysaccharide होता है, वो भी अपने complex form में होता है, तो polysaccharide को जब salivery amylase enzyme के तुरू convert किया रहता है, इसमें यह जो chemical reactions वगरें यह इतनी भी चीवने आप देख रहे हैं यह को करनी की दूरत नहीं पड़ती, आप इतनी बढ़िया चीज देखिए कि हमारा जो human body है वो खुद एक machine है, आपको उसे signal नहीं देना पड़ता, खाने के बाद कोई बटन अटन नहीं दबानी पड़ती की फूर्ड वो डाइजिस्ट होगा और प्लस भूंख लगती है न तो आप देखकर खाना नहीं खाते हैं या आपको जो है वो कोई याद नहीं दिलाता कि चलो तुमको भूंख लगी या खाना खालो आपको जो है वो माइन आपको सिंगमल दे देता है आपको प्यास लगती है भूख लगनी होती है कुछ भी हो रहा होता है यह हमारी बॉड़ी जो है खुद अपने आप में एक बहत्री है बेसिकली कह सकते है कि एक मशीन है अब जितना भी अगर हम बात करें कि जतना भी माल लीज ही जो है माल टोज में कनवर्ट हो पाता यानि की ठार्ट यो है वह इक ही बारी में имеет 100% माल्टोज में सिंप्लर यूनिाट में कनवर्ट नहीं होता स्टार्ट जो है वो only 32-35% यानि 30-35% ही जो है वो माल्टोस में convert होता है तो आखिर फिर जो उसके बाद माल लोग की 70% से 65% जो बचता है वो आखिर कहां जाता है या क्या होता है तो बाकी के जो changes और जो परिवर्तन होते हैं वो आपके पेट में जाकर होते हैं तो starch का जो पाचल होता है वो basically मुख गुहा से ही प्रारम भुर रहता है starch आपने लिया वो आपके जो है वो मुझ से ही basically यानि जो है वो आपके start हो जाएगा और जाकर final जो complete है वो आपके अगनाश्रे में जाकर यानि पेट में जाकर जो है वो complete होता है तो यह चीज़े थी I hope आपको जो है वो समझ में आ गई होंगी किसी भी तरीके का कोई भी doubt जो है वो नहीं होगा चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर दूसरा टॉपिक या दूसरा कंपोनेंट था हमारा इसो फेगास अब बस एक नट देजेगा पानी बिलूप अच्छा एक चीज़ और जो लोग भी न यह सोच रहे हैं कि लाइफ में लंबा जीना है यानि 60-70 के बाद नहीं जाना है नबे के बाद जाना है अगर किसी के को देखिए नैच्छुरल टैथ हा जाए यह कुछ हो जाए बहुत बार एक्सुटेंट वगर हम चाहते नहीं है सिर्फ एक्जाम्पल दे रही हो और तो कोई बहुत लंबा जीना चाहते हैं तो अपने हम फोकस है वह अपनी डाइट पर करिये लड़कियों के लिए एक्सी जार जिनको यह लगता है कि जो आपकी ब्यूटी है वह बहुत बार है इन्हांस होती है चीज़े होती है मैं उसको डेनाई नहीं कर रही हूं बट जो आपकी में जो ब्यूटी होती है वह इन्हांस बाल जढ रहे हैं हम यह लगाएंगे वह लगाएंगे चाचार पांट पांट सोगे मुश्किल से 2200 अमल टेल खरीद के लापियों को लगता है कि इससे सही हो जाएगा इससे सही नहीं होगा अगर आप बाल अपने नाखून वगरा या बॉडी का कोई भी पार्ट हो आप स्ट्रॉंग रखना चाहते हैं तो अपनी डाइट पर धिखान दीजे आपको अपनी डाइट पर मीन फोकस करना पड़ेगा प्रूटीन जतनी शारी चीज़ों की जो है वह नीट्स है वह नीट्स आपको फूल्फिल करनी पड़ेगी तब ही जो बहतरीन होंगे आपके चह तो कुछ सोच समझ कर ही दे रही होंगी बस आप यह समझ लीजे बड़ बताऊंगी नहीं पर आप समझ सकते हैं चलिए इसोफेगस जानते हैं अब इसोफेगस यानि ग्रसनी क्या होता है इसमें याद रखेगा अगर इसे आप डाइजेशन से जोड़े यानि इसोफेगस मे नहीं होता है तो तो इसोफेगस का क्या है अगर डाँजेशन नहीं है तो अगर हम दो में our इसको अगर पीड तक पहुंचाना है क्वेड twee तो जो आप ठादे हैं उसे पेड तक पहुंचाने के लिए और इसी लिए Isophagus में बोजन का किसी भी प्रकार का डाइजेशन नहीं होता अगर तो आपके दिमाग में यह कुश्य ना रहा होगा कि क्या अगर मानलो Isophagus में एंजाइम रिलीज हो रहा होता तो क्या हमारे इसोफेगस में डाइजेशन होता जी हां होता क्योंकि जब हमने एंजाइम की डैफिनिशन पढ़ी थी तो वहां पर मैंने आपको चीज़े जो भी और जो हमारा चीजे होती है उसको सिंपलेस्ट उनिट में करने का काम की जो है वह डाइजेशन का होता है वह उसमें इन्जाइम वगरा होती है प्रोटीन और सब्सक्राइब सारी चीज़े हम कोई भी फूट खाते हैं तो ज़रूरी तो नहीं है कि सिर्फ उसमें प्र वो सारी चीज़े होती हो समय तो उन सभी के तुरू जो है वो एंजाइम का भी एक काफी बड़ा जो है वो रोल रहता है तो इसे कैसे समझ सकते हैं इस तरीके से यह हमारा पाइप टाइब होता है इस टाइब से लाइक स्ट्रॉक्चर होता है इस टांप से यह आपका पेट होता है लग रहा पेट या नहीं लग रहा है यह आपकी घरस्पनी होती है ठीक है तो हमने समझ लिया एसोखेगर आप समझना है डाईजेशें यह मैं स्टमक कि यह आपका क्या है यह आपका human digestive system है human digestive system में देख लीजे कि किस तरीके था है पूरा digestive system है basically human digestive system यह पूरा इस तरीके से लगता है और इस तरीके से यह ही जो है वो वर्क करता है यह हमारा यह जो आपका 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 यह जो यह दिल का रास्ता हो और पिट से उकर जाता है यह जो रास्ता है उसी को क्या मोला कुछ रहता है यह सबिक रहां को पता है और असक्राम के लुह फक्राद सबस्सक्राइब हां छो गश akadate सहिंक हम नने अधर में मैं अन्हीन की स्मॉल की छी ने कॉragenा है करेंगे चलिए अभी हमें जो है वह बेसके बारे में पढ़ना है डाइजेशन इन इस टमक में पढ़ना है कि डाइजेशन वगरा जो है वो किस तरीके से होता है तो चलिए कि यह आपका क्या है स्टमक अब इसी स्टमक में अगर हम बात करें यह वाला जो यह वाला स्टमक में यह वाला जो पार्ट है ना आपका यह इसे बोलर रहता है बोलस वहीं यहाँ पर यह जो पार्ट होता है तमक में बेसिकली यह लोवर इसोफेगल होता है वहीं यह साइड में यह जो आपकी ग्लैंट से यह स्ट्रॉक्चर यह अभी इसी में बना हुआ है इस वज़े से आपको ऐसे लग रहा है चलिए मैं अभी इसमें लगा नहीं पाई यहां पर यह उती है उसे क्या बूला जाता है उसे पाइल और एक ग्रेंड ग्लैंड बूला जाता है इन सभी के functions देखेंगे यह क्या करते हैं सारी चीज़े कैसे होती है यह आपका main body part होता है यह पूरा अंदर वाला यह आपका main body part है यह क्या है main body part है यह जो अंदर यह जो राष्ता जा रहा है इसे बोला जाता है और यहां बेबी एक नली टाइप की होती है इस नली को जो है वो लोवर इसोफेज जियल बोला जाता है